हेलो एवरीवन, ये वीडियो आज उन लोगों के लिए है जिनके 376 के मैटर में एफआईआर लग गई है या वो मुकदमा झूठा साबित हो चुका है या वो निर्दोष साबित किए जा चुके हैं माननीय न्यायालय के माध्यम से। तो ऐसी कंडीशन में आपके अधिकार क्या हैं? फॉल्स 376 का मुकदमा दर्ज कराने वालों के विरुद्ध आप उनके विरुद्ध क्या कार्रवाई कर सकते हैं, डिटेल में बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं कहूँगा कि सिर्फ ये मेरा जो है लॉ पॉइंट पे मैं बात कर रहा हूँ, मैं कोई आपको अपना लीगल ओपिनियन नहीं दे रहा हूँ। बेटर लीगल कंसल्टेंसी के लिए आप अपने वकील साहब से संपर्क करें। आप हमारे अगर क्लाइंट हैं तो डेफिनेटली हम आपको अपने लेवल पे असिस्ट कर रहे हैं और करते रहेंगे। चलिए वीडियोस हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, 376 का मैटर ऐसा होता है कि जैसे लड़का लड़की आपस में आपसी सहमति से कंसेंशुअल सेक्सुअल रिलेशनशिप बना रहे होते हैं, लिव इन में क्योंकि रह रहे होते हैं। आजकल हॉस्टल और बाहर रह के पढ़ने वाला ट्रेंड ज़्यादा है, जिसमें लड़के लड़कियां Delhi एनसीआर के इलाके में ज़्यादातर लिव इन रिलेशनशिप में एक दूसरे के साथ रहते हैं, शारीरिक संबंध बनाते हैं। और उसके बाद क्योंकि सब कुछ कंसेंट से होता है, इसको मैं गलत भी नहीं मान रहा हूँ क्योंकि उनकी आपसी सहमति है, क्योंकि बहुत सारे कोर्ट के ऑब्जर्वेशन हैं और उनके जजमेंट्स भी हैं कि दो एडल्ट एक साथ रह सकते हैं, इसलिए मैं किसी को गलत नहीं कह रहा हूँ। लेकिन गलत मैं उस कंडीशन में कह रहा हूँ जहाँ पर दोनों लोग आपसी सहमति से संबंध बनाते हैं, उनके बीच आपस में किसी चीज़ को लेकर मनमुटाव हो जाता है। उसके बाद उस लड़के को, जो लड़का होता है, मेल पार्टनर होता है, उसके ऊपर 376 का आरोप लगा दिया जाता है, उस एलिगेशन में उसे जेल भेज दिया जाता है। क्योंकि महिला को लेके आप 376 जैसे एलिगेशन नहीं लगा सकते और उसको ना आप इन सब ऑफेंसेस में जेल भेज सकते हो, क्योंकि आप पुरुष हो। तीन थ्री सेवेंटी सिक्स सिर्फ आप कारित कर सकते हो as per law. Sexual harassment किसी का आप ही कर सकते हो, आप किसी के साथ ज़बरदस्ती शारीरिक संबंध बना सकते हो और विपक्षी आपके साथ नहीं बना सकता, यानी कि पुरुष पार्टी नहीं बना सकती एज पर लॉ। जो कानून कहता है, कानून की दृष्टि में पुरुष ज़्यादा ताकतवर है। हालांकि इक्वल राइट्स महिला और पुरुष दोनों को दिए गए हैं, समान अधिकार दिए गए हैं, चाहे नौकरी हो, चाहे बिजनेस हो, चाहे इलेक्शंस हो, सब जगह अधिकार दिया गया है। लेकिन इस मामले में वो कमज़ोर पड़ जाती हैं। कहानी यहाँ पर यह है कि दोनों लोगों का प्रेम प्रसंग चलता है, शारीरिक संबंध बनते हैं, आपसी सहमति से बनते हैं, अलग होते हैं। अलग होने के बाद लड़के की चाहे सरकारी नौकरी लग जाए या वो वेल सेटल्ड हो जाए या शादी करने लगे या कोई दुर्भावना अन्य आ जाए या पैसे का लेन देन हो, उसके बाद जो है उस लड़के के ऊपर 376 की एफआईआर रद्द हो जाती है। जहां पर मैं बता दूं कंसेंसुअल सेक्सुअल रिलेशनशिप है, अगर आप कंसेंट साबित करने में सफल हो गए तो आप ये ध्यान रखिएगा कि आपके पीछे तब भी पढ़ने की वो कोशिश करेंगे, लेकिन अगर आप कंसेंट साबित करने में सफल हो गए तो आप बच जाओगे। कंसेंसुअल सेक्सुअल रिलेशनशिप अपराध नहीं है, ठीक है। अब लड़कियां इस लॉ का मिसयूज़ कर रही हैं क्योंकि लॉ बहुत ज़्यादा बायस है ये वाला, इसमें उसका इस्तेमाल बुरा हो रहा है। तो उसमें ऐसी कंडीशन में आप बचेंगे कैसे? बचना ये क्या है कि सबसे पहले जो एफआईआर एलिगेशन लगाई जाती, ज़्यादातर एफआईआर शादी का झांसा देते हुए मेरे साथ शारीरिक संबंध बनाए, नशे की गोलियां खिला दी, मेरी प्रेगनेंसी टर्मिनेट कर दी, मुझे मारा पीटा, धमकाया, यही सारे ग्राउंड्स लिए जाते हैं जनरली। अब ये एफआईआर आखिरकार हम लोग या कोर्ट क्यों ऑब्जर्व करती है कि फॉल्स है? जहाँ पर एफआईआर डिले होता है, लड़की खुद से मेडिकल नहीं कराती है, पैसे का लेन देन होता है, या पुराना मुकदमा चल रहा होता है, या कंसेंशुअल सेक्सुअल रिलेशनशिप है, आप उसको प्रूफ कर ले जाते हैं, तो ये साबित होता है कि आप सही हो। अब ऐसी कंडीशन में जब आपके मुकदमे में एफआईआर लग गई है, क्लोजर रिपोर्ट पुलिस ने फाइल कर दी है कि भैया ये कोई केस नहीं बनता, या मुकदमा स्पंज हो गया है, या कोर्ट खुद आपको पाती कि आप निर्दोष हो, दोषी नहीं हो, तो ऐसी कंडीशन में आपके क्या अधिकार है? आपका अधिकार पहला ये है कि आप एक सेक्शन एक सौ बयासी में कार्रवाई कर सकते हैं। सेक्शन एक सौ बयासी में क्या है कि किसी भी स्टेज पर जब आपने जुडिशियल प्रोसीडिंग के दौरान कोई गलत एविडेंस प्रस्तुत की, यानी फैब्रिकेटेड एविडेंसेस जो आपने दिए, जो मैंने बेयर एक्ट्स में भी देखा हुआ है, जो फैब्रिकेटेड एविडेंस दिए, फॉल्स एंड फैब्रिकेटेड आपने एविडेंसेस दिए, जुडिशियल प्रोसीडिंग के दौरान गलत प्रूफ दिए ताकि किसी व्यक्ति को सजा हो जाए और उसका जीवन चौपट हो जाए, तो ऐसी कंडीशन में गलत प्रूफ देने के एवज में आप उस महिला के विरुद्ध, उसके परिवार वालों के विरुद्ध, झूठी एफआईआर लिखाने वालों के विरुद्ध ये एक सौ तिरानबे IPC में कार्रवाई कर सकते हैं। उसमें सात साल की सजा का प्रावधान है और वो जेल की सलाखों के पीछे रहेंगे। ठीक है, उसके बाद एक सौ पंचानबे IPC में आप ये कार्रवाई कर सकते हैं। 195 IPC ये कहता है कि giving fabricated evidence with intention कि आपको आजीवन कारावास या सात साल से अधिक वाले मैटर में फंसाया जा सके, तो उस कंडीशन में उस महिला को, झूठे मुकदमे लिखाने वाले व्यक्ति को, चाहे उसका पिता के द्वारा एफआईआर कराई गई हो या उस महिला के द्वारा कराई गई हो, उसको वही पनिशमेंट मिलेगी जो आपको इन झूठे मुकदमों की वजह से मिलती। लेट से आपको आजीवन कारावास अगर होता इसकी वजह से, तो उस महिला को भी आजीवन कारावास होगा। अब आप कहोगे भैया कितने लोगों को आजीवन कारावास हुआ? यार जब तक तुम कोई कार्रवाई करोगे ही नहीं, डर के बैठे रहोगे, तब कैसे उसके खिलाफ कोई कार्रवाई होगी या उसको सजा होगी? जब तक आप खुद से नहीं करोगे तब तक कैसे कोई, क्यों कोई करेगा? जब तक आप कोर्ट से रिक्वेस्ट नहीं करोगे, आप वहां पर पिटीशन नहीं डालोगे, प्ली नहीं करोगे, प्रेयर नहीं करोगे, तो कैसे हो जाएगा? आपको लड़ना पड़ेगा। बहुत सारे लोग अपने अधिकारों को जानते ही नहीं, उन अधिकारों को जानिए और लड़िए। उसके बाद सेक्शन 211 IPC ये कहता है कि आपने जब किसी व्यक्ति के विरुद्ध फॉल्स केसेस लिख दिए, फॉल्स केसेस करा दिए और आप गलत साबित हो गए, तो उसमें आपको दो साल की पनिशमेंट होगी। जब चार्जशीट देखो तो उसमें लिखा रहता है एक सौ ग्यारह या दो सौ, दो सौ ग्यारह या एक सौ बयासी की कार्रवाई इनिशिएट करी गई या नहीं करी गई। तो आप देख लीजिए एक सौ बयासी में ये भी है कि अगर पुलिस को आपने रॉन्ग इन्फॉर्मेशन दी है तो उसके लिए भी पनिशमेंट है, उसके लिए आपके ऊपर मुकदमा चलेगा। इसलिए अगर आपके विरुद्ध कोई ऐसा फॉल्स केस हुआ है और आपके मैटर में एफआईआर लग गई है या आप केस जीत गए हैं, तो जीतने के बाद आपके अधिकार ये हैं, आप जान लीजिए, इन सेक्शंस के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई करिए और झूठे मुकदमे लिखाने वाले व्यक्तियों को जेल भेजिए। ठीक है, आपको मुझे उम्मीद है कि वीडियो समझ में आया, पसंद आया। बाकी कोई दिक्कत हो तो आप अपने लॉयर से कंसल्ट करें। हमसे कुछ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, डेफिनेटली आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।